तो दोस्तों, आज हम बनाएंगे कबाब, और कबाब ऐसे कि स्वाद में मस्त और खाने में ज़बरदस्त। एक बार बनाए ना तो बस बार-बार बनाकर खाने को मन करे, इतना टेस्टी और स्वादिष्ट ये कबाब बनने वाला है। दोस्तों, हमारे दोस्त लोग कुछ ऐसे होते हैं जो मटन खाना पसंद नहीं करते हैं, तो उनके लिए आज ये रेसिपी हम बहुत ही अच्छी और टेस्टी लेकर आए हैं। बकरीद आने वाली है दोस्तों, तो बकरीद पे ना जाने क्या-क्या बनाने को मन करता है। तो दोस्तों वीडियो पे बने रहिएगा। अगर आप हमारी वीडियो पूरी देखते हैं तो आपको अच्छे से जानकारी होगी। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इस वीडियो को लाइक करना, हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करना और साइड वाली घंटी भी ज़रूर दबा देना और दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों ये कबाब बनाएंगे हम आज सोयाबीन से, जो खाए मस्त रहे और तंदुरुस्त रहे, बहुत अच्छे और हेल्दी। अपने ही घर पर थोड़े से वक्त में और थोड़े से टाइम में फटाफट बनाएं और टेस्ट लीजिए। जो मार्केट वाले कबाब होते ना, तो वो तो आप बिल्कुल भूल जाएंगे, इतना टेस्टी और स्वादिष्ट ये कबाब है। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। यहाँ पर हम लेंगे सोयाबीन। सोयाबीन मैंने यहाँ पर 60 ग्राम लिया है, आप अपनी पसंद से ले सकते हैं, कितना ले सकते हैं वो आप देखिए। मैंने पानी में डालकर आधा घंटे के लिए उबाल लिया है। उबाल के आप देख सकते हैं कितना ये सॉफ्ट हो गया है। और इसको इस तरह जो एक्स्ट्रा पानी है इसका सारा पानी बाहर निकाल लेंगे। पानी सारा बाहर कर दिया है सोयाबीन का। और मैंने यहाँ पर लिया है चना, 150 ग्राम भुना हुआ चना है, जो इसका छिलका है ऊपर से उतार कर इसे अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब इन दोनों चीज़ों को मैं सिलबट्टे से पीस लेती हूँ, आप चाहे तो मिक्सी मशीन से भी पीस सकते हैं। मैंने देखिए यहाँ पर अच्छे से बिल्कुल बारीक पीस कर ये सोयाबीन कर दिया है। और अब यहाँ पर मैंने इसका भी पाउडर बना लिया है। इस पाउडर को मैंने इसके चने का जो पाउडर था वो इसके ऊपर डाल दिया है। हम यहाँ पर थोड़ी सी लेंगे बारीक चॉप कटा हुआ प्याज, थोड़ी सी बारीक कटी हुई चॉप किया हुआ हरी मिर्च और लहसुन, और थोड़ा सा यहाँ पर डालेंगे एक टमाटर। और यहाँ पर लिया है दोस्तों मैंने पालक है जो बारीक पीस बारीक कट कर लिया है। अगर आपके पास हरा धनिया है तो धनिया ले सकते हैं। यहाँ पर चौथा चम्मच मिर्ची लाल पाउडर और नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। यहाँ पर थोड़ी सी लेंगे मेथी कसूरी, कसूरी मेथी को इस तरह थोड़ा सा मसल कर या रगड़ी रगड़ कर इसमें डाल देंगे। जो इसका अंदर की जो डंडी होती है उसे निकाल देना है और एकदम पत्ता पत्ता इसके अंदर डाल देना है। और अब यहाँ पर लेंगे हम गरम मसाला पिसा हुआ, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जो नॉन मिर्च होती है ना, नॉन वेज, इसी से बनती है दोस्तों। और यहाँ पर लेंगे मीट मसाला, मीट मसाला थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे। और आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर दही लिया है मार्केट वाला, आप चाहे तो घर का फ्रेश दही भी ले सकते हैं। पहले थोड़ा सा मिक्स कर दूंगी और इसमें दही डाल देंगे। देखिए इसे मैं इसमें मैं यहाँ पानी नहीं डालूंगी, बस दही से ही इसका अच्छा एक बैटर बना लेंगे, जो अच्छा सा एक बैटर हो जिससे हमारे कबाब बहुत अच्छे बन जाए। देखिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
बैटर हमारा भी थोड़ा सा हार्ड है तो थोड़ी सी यहाँ पर दही और डाल देंगे और बस इतनी दही हमें काफ़ी है। अब इसको भी अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे और आप देख सकते हैं एकदम बहुत ही अच्छा बैटर बनकर तैयार हो चुका है। बस इसी तरह का हमें ये डो चाहिए था। अब इसको एक साथ इकट्ठा कर लेंगे बीच में अच्छे से सेंटर में। ये लीजिए, बहुत अच्छे से मैंने ये बनाकर तैयार कर दिया है। अब यहाँ पर आप इस तरह की चमची भी ले सकते हैं या फिर आप यहाँ पर इस तरह का जो पेचकस होता है, मतलब कोई भी चीज़ हम जब लूज हो जाती है तो उसे इससे टाइट करते हैं, वही पेचकस है। तो आज मैं इस पेचकस पेचकस से ही ये बनाऊंगी जो कबाब है हमारे, इसी से। पेचकस को मैंने यहाँ अच्छे से पानी से धोकर वॉश कर लिया था। अब यहाँ पर हम इसको अच्छे से कबाब बनाकर आपको दिखा देते हैं। देखिए बहुत आसान है इसमें बनाना। अगर आपके पास पेचकस नहीं है तो कोई और भी इस तरह की सलाई ले सकते हैं। लीजिए देखिए इसके अंदर से मैंने इसलिए निकाला है दोस्तों क्योंकि मेरे पास भट्टी तो नहीं है, तो बस हमें ये गैस पर ही बनाना है। तो जो फ्राई पैन में हम इसे रखने वाले कढ़ाई में उसमें पेचकस नहीं आएगा। लीजिए एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हो चुका है। इसी तरह मैं सारे कबाब इसी तरह बना लूँगी और आप देख सकते हैं कितने आसानी तरीके से बन रहे हैं। इसे कोई भी बना सकता है, बहुत आसान है और बहुत अच्छा है, टेस्टी भी है। और दोस्तों इसे बनाने में कोई झंझट भी नहीं है। लीजिए ये भी बनकर हो गया तैयार। इसको भी मैं साइड में रख देती हूँ। चलिए सारे बना लेते हैं कबाब। अब आप देख सकते हैं सारे कबाब बनकर तैयार हो गए। देख रहे हैं ना दोस्तों कितने सुंदर लग रहे हैं, बस खाने में भी इतना ही स्वादिष्ट है ये। अब यहाँ पर एक कढ़ाई रखेंगे या फिर कोई फ्राई पैन रख लीजिए। पैन में मैंने यहाँ पर डाल दिया है रिफाइंड तेल। आप चाहे यहाँ देसी तेल भी डाल सकते हैं, लेकिन रिफाइंड तेल इसके लिए सही रहता है। यहाँ पर तेल को मैंने अच्छे से हीट दे लिया है, यानी कि अच्छे से गर्म कर लिया है। गैस को अभी तक मैंने यहाँ पर हाई फ्लेम किया था और इसके अंदर मैं यहाँ दो दो कबाब डालूंगी और इसे फ्राई करूँगी। और आप देख सकते हैं तेल का जो टेम्परेचर है ना बहुत तेज़ी से है, यानी हाई है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर गैस को थोड़ा नॉर्मल कर दिया है। अब ये पूरे कबाब मैं नॉर्मल गैस पर ही बनाऊंगी। और अगर दोस्तों आपको ये एकदम कुरकुरे चाहिए तो आप इसे हाई फ्लेम पर भी बना सकते हैं। वैसे हमने इसमें भुना हुआ चना डाला है और उबला हुआ इसमें सोयाबीन डाला है, तो इसलिए ये कच्चे नहीं रहेंगे। आप इसे तेज़ आंच में भी बना सकते हैं। अब आप इसका कलर देख सकते हैं, मैंने इसको पलट दिया है। यह हाई फ्लेम पर मैंने इसका यहाँ पर कुक किया है इसे, और आप देख सकते हैं हाई फ्लेम पर कितने तेज़ कलर में ये बनकर तैयार हो गए हैं। आप चाहे तो इतना तेज़ कलर में इसे बना सकते हैं, नहीं एकदम कुरकुरे। तो अब देखिए मैं यहाँ पर नॉर्मल फ्लेम पर इसे बनाऊंगी। नॉर्मल फ्लेम पर आप जिसका जिस तरह का कलर आपको चाहिए इसमें, वैसे आप अपनी मर्जी से इसे बना सकते हैं। थोड़ा थोड़ा तेल उठाकर इस तरह इसके ऊपर डालेंगे और आप देख सकते हैं ये नॉर्मल फ्लेम मैंने किया है, उसी में मैंने ये बना रही हूँ। जो गैस है हाई स्पीड नहीं रखा है, उसका कलर आप देख सकते हैं। जैसा आपका दिल करे वैसा कलर आप इसमें दे सकते हैं। ये सब आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कैसा खाना पसंद करेंगे। देखिए अब आप देख सकते हैं, ये भी देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना कलर। मैंने यहाँ नॉर्मल गैस पर इसको बना रही हूँ और बस मुझे इसी तरह का कलर चाहिए, इससे ज़्यादा हाई कलर नहीं। तो देखिए दोस्तों, मैंने सारे कबाब बनाकर तैयार कर लिए हैं और यहाँ पर रखी हमने दही। आप चाहे तो यहाँ क्रीम जो होती है ना चिकन फ्राई वाली, उस क्रीम से भी इसको सर्व कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर दही रखी है, मैं दही पर ही इसे सर्व करती हूँ। मुझे दही बहुत अच्छी लगती है इसके साथ, एकदम मीठी मीठी सी दही, खट्टी मीठी सी। और आप देख सकते हो वाह क्या टेक्सचर है इसका। तो देखा दोस्तों, हुए न kabab मस्त और खाने में ज़बरदस्त। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और सब्सक्राइब करना, शेयर करना और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल भी मत भूलना। तो दोस्तों देखा कितना बेहतरीन और स्वादिष्ट कबाब, देखिए अंदर से बिल्कुल एकदम पक्का हुआ, जरा सा भी कच्चा नहीं है। तो चले दोस्तों चलते हैं, मिलते हैं अगली एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक बनाते रहिए और खाते रहिए। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।